हेलो नमस्कार दोस्तों, थर्टी मिनट जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज बात करेंगे आर्ट कल्चर में इंडियन डांस फॉर्म्स की। इनसे जो क्वेश्चन बनते हैं, जो छोटे एग्जाम्स होते हैं उनमें अलग तरह के क्वेश्चन बनते हैं, बड़े एग्जाम्स में अलग तरह के क्वेश्चन बनते हैं। छोटे एग्जाम का समझ लीजिए क्वेश्चन जो है वो ऐसे बनेगा, निम्न में से कौन सा शास्त्रीय नृत्य नहीं है, या पूछ लेंगे ये नृत्य किस स्टेट से संबंधित है, या फिर इस ये नृत्य या फिर ये डांस किस अवसर पर किया जाता है, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे। और बड़े एग्जाम्स में क्वेश्चन अलग तरीके से बनेंगे, उनमें चीज़ें यही रहेंगी और चार पांच स्टेटमेंट बना के बोलेंगे निम्न में से कौन से कथन सत्य हैं या असत्य हैं, ऐसे करके क्वेश्चन बनाए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं भारतीय ऐतिहासिक संदर्भ में नृत्यों के प्रमाण के बारे में कि इसके प्रमाण कहाँ कहाँ से मिलते हैं मिलते हैं। तो सबसे पहले इसकी पाषाणकालीन गुफा चित्रकारी, यानी कि जो पाषाण काल में गुफाएं थीं उन पर चित्रकारी बनी हुई है, उनमें भी नृत्य करते हुए मनुष्यों को दिखाया गया है। इसके अलावा जो मुख्य सोर्स है, मेन सोर्स है, वो है भरत मुनि का नाट्य शास्त्र। इंपॉर्टेंट है भरत मुनि का नाट्यशास्त्र। अब बात कर लेते हैं नाट्यशास्त्र की। तो नाट्यशास्त्र भरत मुनि के द्वारा रचित एक ग्रंथ है। नृत्य, नाटक, संगीत इत्यादि की उत्पत्ति, विकास, नियम एवं दिशा निर्देश के बारे में इसमें वर्णन है। रचना काल के संबंध में, यानी कि कब इसका रचना हुई थी, प्रमाणिक जानकारी का अभाव है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि इसकी रचना संभवतः भरत मुनि के द्वारा 400 ईसा पूर्व से लेकर 100 ईस्वी के मध्य कभी हुई होगी। ग्रंथ के अनुसार नृत्य की उत्पत्ति मूलतः शिव ईश्वर भगवान के तांडव से हुई होगी। शिव से ब्रह्मा तक नृत्य गया, ब्रह्मा से ऋषियों तक, और ऋषियों ने जनता तक इसको पहुंचाया। ठीक है, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है वो ले सकता है। अब बात करते हैं नृत्य की उत्पत्ति का मूल क्या था। तो नाट्यशास्त्र ग्रंथ के अनुसार नृत्य की उत्पत्ति का मूल था शिव जी का तांडव और पार्वती पार्वती माता का लास्य। वस्तुतः शिव जी के तांडव नृत्य का स्त्रीत्व स्वरूप का ही लास्य कहा गया है, अर्थात शिव जी के द्वारा किया गया नृत्य तांडव था, जबकि पार्वती जी के द्वारा किया गया नृत्य लास्य कहलाए। इंपॉर्टेंट है। तांडव नृत्य उग्रता एवं आक्रामक शैली का प्रतीक है, जबकि लास्य नृत्य कोमल, उदार एवं सहज प्रकृति का प्रतीक है। ये देखिए अपने शिव जी हैं और यहाँ पर पार्वती जी हैं जो लास्य, शिव जी तांडव। अब नाट्यशास्त्र में कितने प्रकार के तांडवों का वर्णन है, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है डायरेक्ट। तो सात प्रकार के तांडव हैं और आठवां कौन सा है, लास्य। अगर केवल तांडव का प्रकार पूछे तो सात है और वैसे पूछे टोटल तो टोटल आठ है। आनंद तांडव, सांध्य तांडव, कलिका तांडव, उमा तांडव, संहार तांडव, गौरी तांडव, त्रिपुरा तांडव और लास्ट एक अलग, यानी कि सात प्रकार के तांडव हैं। ऑप्शन आपको इस तरह से बनाए जा सकते हैं, निम्न में से कौन सा तांडव का प्रकार नहीं है। तो आपको याद रखना है आनंद, सांध, कलिका, उमा, संहार, गौरी, त्रिपुरा ये तांडव हैं, बाकी कोई तांडव नहीं है।
प्रत्येक तांडव के संबंध में भारतीय शास्त्रों में पौराणिक कथाओं का उल्लेख किया गया है, अर्थात शिव जी का प्रत्येक तांडव नृत्य किसी न किसी घटना से जुड़ा हुआ है। ऐसे नहीं कि ऐसे ही डांस या नृत्य करने लगे, उसके पीछे कई पौराणिक कारण हैं, कई कथाएँ। अब बात करते हैं शास्त्रीय नृत्य। इससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि निम्न में से कौन सा शास्त्रीय नृत्य नहीं है। तो देख लेते हैं शास्त्रीय नृत्य कैसे कितने हैं। तो संगीत नाट्य अकादमी के अनुसार शास्त्रीय नृत्य कितने हैं देख लीजिए। भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, ओडिसी, कथक, कथकली, मोहिनीअट्टम, मणिपुरी और सत्रिया या जत्रिया। याद रखना, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, ओडिसी, कथक, कथकली, मोहिनीअट्टम, मणिपुरी और सत्रिया। अब बात करते हैं भरतनाट्यम की। भरतनाट्यम की बात करते हैं तो भरतनाट्यम tamilnadu का नृत्य है। अन्य नाम है इसके दासी अट्टम, चधिर अट्टम, तंजावुर अट्टम, सादिर। और इसका सर्वप्रथम वर्णन भरत मुनि रचित नाट्यशास्त्र में है। दक्षिण में सबसे पहला उल्लेख तमिल महाकाव्य सिलप्पाटिकारम में इसका उल्लेख मिलता है। ठीक है, भरतनाट्यम नृत्य में भाव, राग, ताल तीनों का प्रयोग हुआ है और इन्हीं तीन कलाओं का मिश्रण क्या कहलाता है? भरतनाट्यम। भा से भाव है, रा से राग है, ता से ताल है, इसी से बनता है भरतनाट्यम। भरतनाट्यम की उत्पत्ति होती है देवदासियों से और भरतनाट्यम नृत्य की शुरुआत मूलतः tamilnadu के मंदिरों में देवदासियों के द्वारा की जा की गई थी। tamilnadu के चिदम्बरम के प्राचीन मंदिरों में इस नृत्य को करती हुई महिलाओं की मूर्तियां भी प्राप्त हुई हैं। देवदासियों द्वारा किए जाने के कारण मध्यकाल में भरतनाट्यम को उचित सम्मान नहीं मिला था, लेकिन ब्रिटिश काल में मंदिरों में नृत्य पर लोग रोक लगा दी गई और नृत्य पहली बार मंदिरों के बाहर किया जाने लगा। बीसवीं सदी में कृष्ण अय्यर और रुक्मणी देवी, इंपॉर्टेंट नाम है, ये पूछता है एसएससी खास तौर से पूछता है कि कृष्ण अय्यर या रुक्मणी देवी इनका संबंध किससे है। तो कृष्ण अय्यर और रुक्मणी देवी का संबंध है भरतनाट्यम से। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। भरतनाट्यम को अखिल भारतीय स्तर पर उचित पहचान दिलाने में इन दोनों की भूमिका रही है बीसवीं सदी में, कृष्ण अय्यर और रुक्मणी देवी का। इसके बाद भरतनाट्यम के भाग की बात करते हैं तो नृत्य और अभिनय दोनों से मिलकर बना है भारत और नाट्यम। नृत्य मतलब शारीरिक गतिविधियां, अभिनय मतलब भावों का प्रदर्शन यानी कि हाव भाव। ये देखिए एक्सप्रेशन जो है वो शारीरिक गतिविधियों अर्थात नृत्य को तीन प्रमुख भागों में विभाजित किया गया है, साभंग, अभंग, त्रिभंग। साभंग, अभंग, त्रिभंग। साभंग, अभंग, त्रिभंग। ठीक है, याद कैसे रखोगे? एटीएस, एटीएस होता है ना, Lucknow ATS, UP ATS, Mumbai ATS ऐसे करके, तो महाराष्ट्र एटीएस करके होता है ना, ऐसे एटीएस पुलिस में जो बनी होती है संस्था, उसी तरह एटीएस याद रखो, अभंग, त्रिभंग, सभंग। वस्तुतः यह शरीर द्वारा नृत्य के द्वारा निर्मित की जाने वाली विभिन्न प्रकार की आकृतियां हैं।
आभंग, साभंग और त्रिभंग। भरतनाट्यम केवल नृत्य नहीं अपितु कथा, नृत्य और नाटक तीनों का सम्मिलित स्वरूप है। हालाँकि नृत्य की इसमें प्रधानता है, इसलिए इसे मूलतः नृत्य की श्रेणी में रखा गया है और भरतनाट्यम एकल नृत्य है और भरतनाट्यम को तीन भागों में विभक्त किया गया है। नाट्य, नृत्य और नृत्य, इन पे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो नाट्य का मतलब ये है, इस अंग में यानी कि भरतनाट्यम के अंग में नृत्य प्रस्तुत करके कथा बताई जाती है। नृत्य, नृत्य में इस नृत्य इस अंग में क्या होता है, ताल का उपयोग किया जाता है। नृत्य में नृत्य और नाट्य दोनों होते हैं, यानी कि ताल भी होगी और कथा भी बताई जाएगी। तो नाट्य, नृत्य और नृत्य, नृत्य में ताल, नाट्य में कथा और नृत्य में अंग में नृत्य और नाट्य दोनों का उपयोग किया जाता है। तीन भाग आपको भरतनाट्यम के बता दिए। अब बात करते हैं भरतनाट्यम के कितने चरण होते हैं। तो सात चरण होते हैं, केवल इतना याद रखना है, सातों चरण याद नहीं रखना है, लेकिन शुरू का चरण, अंतिम चरण या नाम से पूछ लेंगे कि इस चरण में क्या होता है। तो अलारिपु में क्या होता है, प्रणाम की मुद्रा होती है, इसे नमस्कार करते हुए। जाति स्वरम में नृत्य का आरंभ हो जाता है। शब्दम में शब्दों का उच्चारण, चरणम में पैरों की गतिविधियां, पदम में श्रृंगारिक प्रस्तुति होती है और तिल्लाना में घुंघरियों की तीव्र गति का प्रदर्शन होता है और श्लोका में नृत्य की अंतिम अवस्था होती है। तो क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया है भरतनाट्यम के प्रारंभिक अवस्था, तो अलारिपु, अलारिपु और अंतिम अवस्था याद रखना है श्लोका। ठीक है, देखो आप शब्दम से याद कर लेंगे शब्दों का उच्चारण, चरणम से पैरों का समझ लेंगे। पद्म माने श्रृंगार, कहते हैं ना पद्म भूषण, पद्म, ये पद्म से आप समझ जाएंगे कोई श्रृंगार सजावट की कोई चीज़ है। अब बात करते हैं तिल्लाना, याद रखो, हमने याद करने की ट्रिक है कि तिल्लाना मतलब चिल्लाना, यानी कि घुंघरुओं की तीव्र गति का प्रदर्शन, छम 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 इस तरह की। और जाति स्वरम में क्या होता है, नृत्य का आरंभ हो जाता है, यानी कि सेकंड स्टेज है। ऐसा भी हो सकता है आपको ये सारे क्रम दिए जाएं या इसमें से कोई चार दिए जाएं और कहें जाएं इनको क्रम में जमाइए, यानी कि आपको दे दें अलारिपु, पदम, शब्दम, श्लोका, तो कह दें इन्हें क्रम में जमाइए नृत्य के। तो आप इस तरह से आपको करना है। श्लोका क्या है, नृत्य की अंतिम अवस्था है, अलारिपु प्रारंभिक अवस्था है और सेकंड अवस्था क्या है, नृत्य का आरंभ जाति स्वरम। और तेलाना में घुंघरुओं की तीव्र गति का प्रदर्शन है, यानी कि भरतनाट्यम के कुल कितने चरण हैं, सात, आपको याद रखना। अब इसके बाद भरतनाट्यम में पांच प्रकार के आसन हैं, पद्मासन, सृष्टि आसन, योगासन, वीरासन, सिद्धासन। और चार प्रकार के शारीरिक मोड़ हैं, मंडला, अर्धमंडला, सममंडला और नृत्य मंडला। तीन प्रकार की पैरों की गतिविधियां हैं, अंचति, कुंचति और ऊर्ध्वांचति। चार प्रकार की गति है, करण, अंगहार, रेचक और पिंडीवध।
भारतनाट्यम के प्रशिक्षक अर्थात आचार्य यानी कि गुरु जी को नत्तुवन कहते हैं और जो निःशुल्क प्रशिक्षण देते हैं। याद रखना, जब विद्यार्थी आजीविका कमाने में सक्षम हो तो नियमित रूप से अपनी आजीविका में से एक निश्चित हिस्सा अपने आचार्य को देते हैं। भरतनाट्यम मूलतः इंपॉर्टेंट है, मूलतः महिलाओं के द्वारा किया गया नृत्य था, लेकिन अब पुरुष भी इसको करने लगे हैं। नृत्य के अंतिम भाग में भगवान कृष्ण की आराधना की गई है, अर्थात कृष्ण की आराधना के साथ साथ ये नृत्य समाप्त हो जाता है। अब बात करेंगे कुचिपुड़ी की। अभी तक हमने भरतनाट्यम की बात करी, तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। इसका मूल नाम भी कई बार पूछा गया तो कुचेलापुरी या कुचेलापुरम है। कुचिपुड़ी नाम आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में स्थित कुचिपुड़ी गांव के नाम पर पड़ता है। इस गांव में ब्राह्मण पारंपरिक रूप से इस नृत्य का अभ्यास करते हैं। अतः कुचिपुड़ी नृत्य की शुरुआत का श्रेय जाता है ब्राह्मणों को और प्राचीन काल में नृत्य सामूहिक रूप से मंदिरों में और इम्पोर्टेंट है रात्रि के समय में प्रस्तुत किया जाता था। पारंपरिक रूप से कुचिपुड़ी को केवल ब्राह्मण समुदाय के पुरुषों द्वारा किया जाता था। प्रारंभ में कुचलवा नामक ब्राह्मणों के द्वारा कुचिपुड़ी को प्रदर्शित किया जाता था। बीसवीं सदी में इस नृत्य में अब महिलाओं का भी प्रवेश हो गया। महिलाओं में इस नृत्य को प्रवेश कराने का श्रेय बाला सरस्वती और रागिनी देवी को जाता है। आपको ये नाम याद रखने हैं, बाला सरस्वती और रागिनी देवी का संबंध किस नृत्य से है, तो उनका संबंध है कुचिपुड़ी से। इसके बाद और नाम भी आपको याद रखना है, वेदांतम लक्ष्मी नारायण, चिंता कृष्ण मूर्ति और तादेपल्ली पेराया, इनकी भी भूमिका है इस नृत्य को महिलाओं के बीच प्रसिद्ध करने में। कौन सी? वेदांतम लक्ष्मी नारायण, चिंता कृष्ण मूर्ति और तादेपल्ली पेराया। कुचिपुड़ी नृत्य का उल्लेख भरतमुनि द्वारा रचित नाट्यशास्त्र में इसका भी उल्लेख है और यह भगवान विष्णु या श्री कृष्ण पर आधारित वैष्णव परंपरा पर आधारित नृत्य है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता होगा कुचिपुड़ी भगवान विष्णु या श्री कृष्ण पर आधारित वैष्णव परंपरा पर नृत्य है। मध्यकाल में कुचिपुड़ी नृत्य को प्रचलित करने का कार्य सिद्धेंद्र योगी नामक एक कृष्ण संत के द्वारा किया गया। सिद्धेंद्र योगी कुछ याद रखना ना रखना कुचिपुड़ी में सिद्धेंद्र योगी का नाम याद रखना कि इनका संबंध कुचिपुड़ी से है, जो एक कृष्ण संत थे। सिद्धेंद्र योगी के द्वारा कुचिपुड़ी नृत्य की नियमावली के संबंध में परिजात हरणम और भामा कलापम नामक ग्रंथ की रचना की गई। कुचिपुड़ी के नर्तक कहलाते हैं भागवत थालू। इंपॉर्टेंट, कुचिपुड़ी के नर्तक भागवत थालू कहलाते हैं। और सिद्धेंद्र योगी के द्वारा रचना क्या कौन सी थी? परिजात हरणम और भामा कलापम। ठीक है, इसके बाद संगीत के साथ प्रस्तुत किए जाने वाला यह नृत्य कौन सा? कुचिपुड़ी कई दृष्टि से भारतनाट्यम के साथ समानता रखता है। कुचिपुड़ी में भी स्वरम और तिल्लाना चरण सम्मिलित है। तिल्लाना हमने बताया घुंघरू की बहुत तेज तेज नृत्य। प्रायः यह भी कहा जाता है कि भारतनाट्यम का ही पुरुष संस्करण है कुचिपुड़ी। हालांकि यह सत्य नहीं है क्योंकि दोनों शास्त्रीय नृत्यों में मूलभूत अंतर विद्यमान है। कुचिपुड़ी नृत्य में मृदंगम, सितार, बांसुरी, तंबूरा इत्यादि वाद्य यंत्रों का प्रयोग होता है। कुचिपुड़ी नृत्य एकल और सामूहिक रूप से किए जा सकते हैं। कुचिपुड़ी नृत्य की वर्तमान शैली कुछ मानक ग्रंथों पर आधारित है। इनमें सबसे प्रमुख है नंदीकेश्वर के द्वारा रचित अभिनय दर्पण और भरतार्णव, भरतार्णव, ठीक है, अभिनय दर्पण और भरतार्णव किसने लिखा? नंदीकेश्वर ने। ये भी आपको रचनाएं भी याद करनी है। अब बात करते हैं कुचिपुड़ी नृत्य के तत्व, यानी कि उसमें कौन-कौन से भाग हैं। सबसे मंडूक शब्दम यानी कि मेढक की कहानी के विषय में है। जल चित्र नृत्य, नृत्य करने के साथ साथ पैर के अंगूठे से जमीन पर आकृति भी बनाई जाती है, पैर के अंगूठे से, ठीक है, उसको बोलते हैं जल चित्र नृत्य। अब बात करते हैं तरंगम या मटका नृत्य की। तो कुचिपुड़ी नृत्य का सबसे अधिक लोकप्रिय रूप है तरंगम या मटका नृत्य। एक नर्तकी मटके में पानी भरकर और उसे अपने सिर पर रखकर पीतल की थाली में पैर जमा कर नृत्य करती है। थाली पर नियंत्रण रखते हुए पूरे मंच पर नृत्य किया जाता है। मटके से पानी की एक भी बूंद नहीं गिरने दी जाती है और थाली के बीच में दो दीपक भी रखे जाते हैं। यही है तरंगम, जो मटका नृत्य है, ये कुचिपुड़ी का ही एक भाग है। अब बात करते हैं कुचिपुड़ी नृत्य के विभिन्न अंगों के बारे में। तो चार मुख्य अंग हैं, वाचिका, आहार्य, अंगिका और सात्विका। वाचिका, आहार्य, अंगिका और सात्विका। नृत्य शुरू करने से पहले परंपरागत तरीके से पूजन किया जाता है, कर, किया जाएगा क्योंकि ब्राह्मणों के द्वारा शुरू किया गया यह नृत्य था। पूजन के पश्चात नर्तक मंच पर आते हैं और परिचय देते हैं। नृत्य के माध्यम से भागवत पुराण की कहानियों का मंचन किया जाता है। नृत्य के माध्यम से मानव शरीर अथवा पृथ्वी में व्याप्त पंच तत्वों का प्रदर्शन भी किया जाता है। नृत्य और गायन दोनों एक ही कलाकार के द्वारा किया जाता है। सबसे पहली बात, भरतनाट्यम एकल नृत्य था और उसके बाद कुचिपुड़ी एकल और समूह में किया जाने वाला दोनों प्रकार का नृत्य है और इसमें नृत्य और गायन दोनों कुचिपुड़ी में एक ही कलाकार के द्वारा किया जाता है। नृत्य में लास्य और तांडव दोनों हैं, जो हमने बताया था स्टार्टिंग में कि लास्य का संबंध किससे है, माता पार्वती से, और तांडव है भगवान शिव से। लगभग 80 क्रम हैं जिसे दारू कहते हैं। दारू एक लघु रचना है जिस जिसमें चरित्र के रहस्य उद्घाटन के लिए बनाई गई है। प्रत्येक प्रधान चरित्र दारू के साथ आकर स्वयं अपना परिचय देता है कि मैं कौन हूँ, मैं इसमें कौन सा रोल कर रहा हूँ। अपने चरित्र को प्रदर्शित करने के लिए प्रत्येक पात्र को एक एक गीत मिलता है।
अब बात करते हैं कुचिपुड़ी नृत्य के प्रमुख कलाकारों के बारे में, जिनको आपका नाम बिल्कुल याद रखना है, हंड्रेड परसेंट याद रखना है। लक्ष्मी नारायण शास्त्री, वेदांतम, राधेश्याम गुरुजी, वेम्पटी चिन्ना सत्यम, चिंता कृष्णमूर्ति, इंद्राणी वाजपेयी और रहमान, रा, राजा रेड्डी, राधा रेड्डी, रागिणी देवी, पद्मश्री शोभा नायडू। नाम याद रखना, शोभा नायडू संबंध है कुचिपुड़ी से। उमा रमा राव, स्वप्ना सुंदरी, जोनाला जड्डा, अनुराधा, यामिनी कृष्णमूर्ति, यामिनी रेड्डी, कौशल्या रेड्डी। सबसे पहले आप रेड्डी रेड्डी ज़्यादा देखें ना तो वो कुचिपुड़ी से समझ लेना, ठीक है। और उसमें भी यामिनी कृष्णमूर्ति और शोभा नायडू याद रखना है आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो कुचिपुड़ी नृत्य के प्रमुख कलाकार है। अब बात करते हैं ओडिसी की। ये देखिए ओडिसी नृत्य करते हुए, तो ओडिसी का मूल स्थान उड़ीसा है। उद्भव प्राचीन काल में देवदासियों के माध्यम से हुआ होगा। <coughs> हालांकि भरतनाट्यम तथा कुचिपुड़ी की तरह ओडिसी नृत्य का उल्लेख भरत मुनि रचित नाट्य शास्त्र में नहीं है, लेकिन इसके बावजूद इस नृत्य के प्रमाण शिलालेखों के माध्यम से प्राप्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि इसमें इसका उल्लेख भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में नहीं है। किसका? ओडिसी का। ओडिसी के ब्रह्मेश्वर मंदिर के शिलालेखों में, उड़ीसा के ब्रह्मेश्वर मंदिर के शिलालेखों में इस नृत्य के बारे में उल्लेख है। इसके अलावा उड़ीसा के कोणार्क के सूर्य मंदिर में भी ओडिसी, ओडिसी का उल्लेख है। ओडिसी एक ऐसा शास्त्रीय नृत्य है जिसके सबसे अधिक प्रमाण शिलालेखों से प्राप्त हुए हैं। मूल रूप से इंपॉर्टेंट पॉइंट ये पूछा जाता है, मूल रूप से यह नृत्य स्त्रियों द्वारा किंतु वर्तमान में पुरुष भी भाग लेते हैं। पुरुषों के नृत्य को गोटुपुआ कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है। गोटुपुआ किसे कहते हैं? पुरुषों द्वारा किया गया ओडिसी नृत्य। इस नृत्य में गायन के दौरान प्रयुक्त किए जाने वाले छंद जयदेव द्वारा रचित संस्कृत ग्रंथ गीत गोविंदम से लिए गए, ठीक है। मौर्य एवं गुप्त काल में इस नृत्य का संचालन बौद्ध मंदिरों में भी किया जाता था और मध्यकाल में इस नृत्य की लोकप्रियता हो गई थी कम और ब्रिटिश काल में तो इस पर पूर्णतः प्रतिबंध हो गया था और आधुनिक काल में इस नृत्य को पुनः प्रचलित करने का श्रेय गुरु केलुचरण महापात्रा को जाता है। नाम याद रखेंगे कि केलुचरण महापात्रा का संबंध किस नृत्य से है, तो ओडिसी नृत्य से है। और ओडिसी नृत्य मूलतः भगवान कृष्ण अथवा विष्णु के आठवें अवतार से संबंधित है, यानी कि वैष्णव धर्म से संबंधित है। नृत्य और गायन के माध्यम से भगवान विष्णु के आठवें अवतार की कथा का प्रस्तुतिकरण किया जाता है। इसके साथ साथ भगवान जगन्नाथ, जो कि उड़ीसा में आपने जगन्नाथ टेम्पल याद होगा, उनका भी महिमा मंडन किया जाता है।
सीमित रूप से यानी कि कुछ मात्रा में भगवान शिव और सूर्यदेव से संबंधित कथाओं का भी मंचन किया जाता है, लेकिन मूल रूप से यह नृत्य भगवान श्री कृष्ण को ही समर्पित। ओडिसी नृत्य में आमतौर पर एक पखावज वादक, एक बांसुरी वादक, एक गायक, एक सितार व या बीड़ा वादक, एक मंजीरा वादक और नर्तक होते हैं। नर्तक विशेष तरह के आभूषणों को धारण करती हैं या नर्तकियाँ विशेष तरह के आभूषणों को धारण करती हैं जो चांदी के बने होते हैं। ओडिसी नृत्य अत्यंत कोमल, भक्तिभाव से पूर्ण और प्रेम भाव पर आधारित है। भगवान के प्रति समर्पण का भाव प्रकट करना इस नृत्य का मूल उद्देश्य है। ओडिसी नृत्य में भी भारतनाट्यम की तरह तीन अंग हैं। एटीएस याद रखना, अभंग, त्रिभंग और सभंग। त्रिभंग पर सबसे अधिक ध्यान केंद्रित किया जाता है। त्रिभंग का अर्थ है शरीर को तीन हिस्सों में विभक्त करते हुए नृत्य करना, अर्थात सिर, पैर, हाथों के माध्यम से, सिर, पैर और हाथ के माध्यम से नृत्य करते हुए भाव मुद्राएँ प्रस्तुत करना। इस नृत्य की एक प्रसिद्ध मुद्रा कौन सी है? चौक है, जिसमें नर्तकी अपने शरीर को थोड़ा सा झुकाते हुए घुटनों एवं पैरों के माध्यम से नृत्य करती है और नृत्य में प्रस्तुत हाथों की सांकेतिक भाषा को हस्ता कहते हैं, जो प्रतीकों, भावनाओं और विचारों को बताती है। हाथ में पुष्प लिए हुए प्रतीकात्मक मुद्रा, जिसे पुष्प हस्त मुद्रा भी कहते हैं। कुछ मुद्राएँ सजावटी या प्रतीकात्मक तौर पर प्रस्तुत की जाती हैं, जिसे सुखचंचू भी कहते हैं। सुखा चंचू, सुखचंचू। अब बात करते हैं ओडिसी नृत्य के चरणों के बारे में। तो नंबर एक, मंगलाचरण, जो कि प्रारंभिक चरण है। नर्तकी पुष्प लेकर मंच पर आती है और धरती माँ को पुष्प अर्पित करती है और इष्ट देव, गुरु और दर्शकों का अभिवादन करती है। इसके बाद बात करते हैं बटू की, तो इस चरण में चौक और त्रिभंगी को दर्शाया गया है। इसके बाद पल्लवी आता है, तो पल्लवी में गीत की प्रस्तुति की जाती है और थारी जाम इंपॉर्टेंट है। थारी जाम में विशुद्ध रूप से नृत्य ही नृत्य है और त्रिखंड मंजूर में नृत्य का समापन कर दिया जाता है। ये भाग हैं बटु, पल्लवी, थारी जाम और त्रिखंड मंजूर। इसके बाद बात करें प्रमुख कलाकारों की, इनके नाम आपको याद रखने हैं। सोनल मानसिंह, गुरु पंकज चरणदास, गुरु केलूचरण महापात्र इंपॉर्टेंट हैं, पद्मश्री रंजना गौहर, इंद्राणी रहमान और चार्ल्स फैब्री, इनके नाम याद रखने हैं। इनका संबंध ओडिसी से। किसका किसका? सोनल मानसिंह, गुरु पंकज चरणदास, गुरु केलूचरण महापात्र, पद्मश्री रंजना गौहर, इंद्राणी रहमान और चार्ल्स फैब्री। इसके बाद अब बात करते हैं कथक की।
कथक, ये आप देखिए कथक कर रहे हैं लोग। तो कथक शब्द की उत्पत्ति इसी पे क्वेश्चन है, सीधे सीधे इस पे ही क्वेश्चन आता है कि तो कथक शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के कथा शब्द से, जिसका शाब्दिक अर्थ है कथा कहना। तो संस्कृत में कथा कहने वाले को कथक कहा जाता है। और प्राचीन काल में भगवान श्री कृष्ण के जीवन से संबंधित कथाओं को सुनाने वालों को क्या कहते थे? कथक कहते थे। कालांतर में छठी शताब्दी के आसपास जब भक्ति काल आरंभ होता है तो उस समय कथाओं के सुनाने के साथ साथ उसे नृत्य रूप में भी प्रस्तुत किया जाने लगा था। यहीं से कथक नृत्य शैली का विकास होता है। मध्यकाल में श्री कृष्ण की जीवन कथा के साथ साथ संस्कृति सम्मिश्रित होने पर, यानी कि कई संस्कृतियाँ आपस में मिली, तो इसमें कुछ ईरानी एवं उर्दू कविताओं की विषय वस्तु भी सम्मिलित कर ली गई। अतः मध्यकालीन मुगल शासकों के द्वारा इस शैली को पर्याप्त संरक्षण दिया गया। भारत के शास्त्रीय नृत्यों में केवल कथक ही है जिसका संबंध मुस्लिम संस्कृति से भी है, याद रखना है ये पॉइंट। कथक विशेष रूप से उत्तर भारत, विशेषकर राजस्थान और उत्तर प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य है। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में यह शास्त्रीय नृत्य ब्रजभूमि की कृष्ण रासलीला से अधिक संबंधित है। इस नृत्य का अन्य नाम नटवरी भी है, जो कि संभवतः भगवान श्री कृष्ण के बालकाल के नटखट चरित्र को इंगित करता है। अब कथक में क्या होते हैं? घराने होते हैं। तो कथक का विकास उत्तर भारत में विभिन्न क्षेत्रों में हुआ, जिससे इस नृत्य में कुछ क्षेत्रीय विशेषताएं भी विशेषताएं भी सम्मिलित हो गई और उन्हीं को हम क्या कहते हैं? घराने के नाम से जानते हैं। मतलब हर तरह की एक वैरायटी होती है हर जगह की, उसी तरह कथक की भी हर जगह की यूपी है और राजस्थान है, इनमें विशेष विशेष वैरायटी, उनको घराना कहा जाने लगा। घराने के कितने प्रकार हैं ये पूछा गया कई एग्जाम में। तो बनारस घराना किसके द्वारा विकसित किया गया? बनारस घराना जानकी प्रसाद के द्वारा विकसित किया गया। उसके बाद लखनऊ घराने की बात करें तो अवध के नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में विकसित हुआ और जयपुर घराना राजस्थान के कछुआ राजा के दरबार में विकसित होता है, इंपॉर्टेंट है। और रायगढ़ घराना छत्तीसगढ़ के चक्रधार सिंह के दरबार संबंध। आपको कुल घराने याद रखने हैं, बनारस, लखनऊ, जयपुर और रायगढ़। रायगढ़ छत्तीसगढ़ का, जयपुर आपको पता है, लखनऊ बनारस पता है। कथक नृत्य की विशेषता है इसके पद संचालन में। इस नृत्य में घुटनों को मोड़ा नहीं जाता है, इसे ध्रुपद एवं ठुमरी गायन के माध्यम से व्यक्त किया जाता है। अब कथक के चरण की बात कर लें, विशेष रूप से बहुत रूप इंपॉर्टेंट है। नृत्य, नृत्य प्रारंभिक चरण है कथक का, जिसमें दर्शकों के अभिवादन के साथ साथ देवताओं की आराधना की जाती है। ठाट, इस चरण में नर्तकी मंच पर आकर खड़ी हो जाती है, कहते नहीं बहुत ठाट है उसके, यानी कि चुपचाप खड़े मस्त। आमद, यानी कि इस चरण में संगीत और गायन का प्रारंभ हो जाता है। इसके बाद सलामी, तो दर्शकों के द्वारा तालियों के माध्यम से स्वीकृति प्रदान की जाती है कि हाँ चलिए शुरू करते हैं। इसके बाद कवित, कवित नृत्य का मूल भाग है जिसमें नृत्य प्रारंभ होता है। इसके बाद पढ़न, जिसमें तबले की बजाय केवल पखवाज वाद्य यंत्र का उपयोग होता है। और परमेलू, परमेलू मतलब बिना संगीत के गायन किया जाता है।
इसके बाद बात करते हैं गत की, तो गत नर्तकी द्वारा सुंदर मुद्रा में चलना, लड़ी यानी कि स्वर लगाना एवं साथ में नर्तकी द्वारा मुद्राएं प्रस्तुत करना, तिहाई यानी कि गायन के अंश के तीन बार दोहराया जाता है, सम जो अंतिम चरण है और दर्शकों के अभिवादन के साथ साथ नृत्य समाप्त हो जाता है यानी कि सम। प्रमुख नर्तक सारे याद रख लो, सारे याद रख लो, पूछे जाते हैं जितने महाराज हैं ना, शंभू महाराज, लच्छू महाराज, बिरजू महाराज। इसके बाद पंडित नारायण प्रसाद, पंडित सुंदर प्रसाद और पंडित जयलाल, ये सब आपके प्रमुख नर्तक हैं कथक के। ठीक है, अब आगे बात करेंगे कथकली की अगले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके याद करने की किससे कौन घराने से क्या संबंधित है, कौन नृत्य से कौन नृत्यकार संबंधित है, उसकी मैं ट्रिक आपको जल्दी ला दूंगा।